गाइस, हम लोग बात करेंगे Himalayan Wolf के बारे में। तो IUCN की Red List के अंदर Himalayan Wolf जो है वो Vulnerable कैटेगरी के अंदर आते हैं। Vulnerable कैटेगरी मतलब कि मतलब एक ऐसी कैटेगरी की जिसमें उनकी संख्या जो है वो काफ़ी तेज़ी से जो है वो खत्म होती जा रही है, जिसको असुरक्षित हम लोग Hindi में कहते हैं। बट Hindi मीडियम के स्टूडेंट्स भी मैं चाहूँगा आप Vulnerable ही शब्द जो है वो ध्यान में रखिएगा। तो IUCN की Red List के अंदर Vulnerable कैटेगरी के अंदर हम लोग को Himalayan Wolf जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि एक एस्टिमेशन जो है वो लगाया गया, अनुमान जो है वो लगाया गया कि इनकी population जो है वो 2275 से लेकर 3792 है, यानी कि मैच्योर इंडिविजुअल की, यानी कि जो मैच्योर जो होते हैं ना वुल्फ भेड़िए, हिमालयन भेड़िए, तो जो मैच्योर है वो करीब आप कह सकते हो कि 2300 से लेकर जो है वो 3800 तक की इनकी प्रजाति यानी कि population जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है। और ये नेपाल, इंडिया, तिब्बत के क्षेत्र में जो है वो मिल जाते हैं। और हमारा जो Wildlife Protection एक्ट 1972 जो है, जिसको हम लोग Hindi में कहते हैं वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972, इसमें एक अनुसूची है, इसमें एक शेड्यूल 1 है, उसके अंदर ही आते हैं, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और सी CITES जिसको हम लोग बोलते हैं convention on international trade in endangered species of flora and fauna. और इस टॉपिक को मैंने आपको पहले, पहले ऑलरेडी ये पूरे जितने भी टॉपिक्स हैं ना, हमने एनवायरनमेंट में पूरे टॉपिक्स जो है वो फिनिश किए हुए हैं एनवायरनमेंट की जनरल स्टडीज की क्लास में। तो जनरल स्टडीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि उसी से आप जो है वो रिलेट कर पाते हैं Current affairs को। तो आपको साइड बाय साइड अगर प्रिपरेशन अच्छी करनी है तो जनरल स्टडीज को भी स्ट्रॉन्ग करना जरूरी है। तो Himalayan Wolf जो है वो हमें CITES के अपेंडिक्स 1 के अंदर देखने को मिलते हैं। तो हमने क्या समझा, Himalayan wolf wildlife protection act 1972 के शेड्यूल 1 के अंदर, CITES के अपेंडिक्स 1 के अंदर और IUCN की Red List में Vulnerable कैटेगरी में आते हैं। तो ये तीन चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा, राइट। और अब देखो इनको किन किन चीजों का खतरा है, तो सबसे बड़ा खतरा तो हम लोग को देखने को मिल रहा है कि इनका हैबिटेट मॉडिफाई हो रहा है, यानी कि इनका आवास जो है वो खत्म हो रहा है क्योंकि लोगों ने जंगल काटना शुरू कर दिया, राइट। इनका जो क्षेत्र है, आवास जो है जहां पर ये रहते हैं वो कम होता जा रहा है या चेंज होता जा रहा है, राइट। फिर शिकार होते हैं, राइट। और इनके, इनका जो शिकार है, मतलब इनका खुद, एक तो पहली चीज तो इनका खुद का शिकार हो रहा है शिकारियों के द्वारा, इलीगल पोचिंग वगैरह, हंटिंग वगैरह हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। प्लस इनका जो फूड है, इनका जो खाना है वो खत्म हो रहा है क्योंकि वो भी खत्म होता जा रहा है। तो हमने डिस्कस किया था ना कि जब हम एनवायरनमेंट की क्लास पढ़ रहे थे तो हमने फूड चेन, फूड वेब के बारे में डिस्कस किया था कि एक भी पर्टिकुलर प्रजाति अगर खत्म हो रही है तो उसका असर जो है वो दूसरी प्रजातियों के ऊपर पड़ेगा, राइट। तो ये पूरा एक छोटा सा टॉपिक था Himalayan Wolf से रिलेटेड, जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है।